क्रिकेट की दुनिया यानि गेम आफ क्रिकेट में आपका स्वागत है भारत ने पाकिस्तान को वर्ल्ड कप के मुकाबले मैच हैरन से हरा दिया बहतरीन ये मुकाबला हुआ एक बार तो ऐसा लग रहा था कि भारती टीम बेहद आसानी से मैच हार जाएगी लेकिन फिर मैच पलट गया जस्पित बुम्रां ने मैच को पलट दिया लेकिन मैच पलट ना बड़ी बात ने है कि इस मैच के बाद पाकिस्तान के ड्रसिंग रूम में जो हुआ वह बहुत बड़ा हंगामा था क्योंकि ड्रसिंग रूम में हाथा पाई होगी जगडा हो गया जियां कप्तान बाबर आजम को उठाकर फैंक दिया रिजवान को भी थपड़ तक पढ़ गया ऐसी खबर हैं न यह जीत भारत के लिए बहुत बड़ी जीत है क्योंकि मुश्किल विकेट पर पहले तो टीम इंडिया के बलेबाजों ने खराब खेल दिखाया बहुत कम स्कोर बनाया लेकिन उसके बाद जब पाकिस्तान के टीम बलेबाजी करने आई तो पाकिस्तान के टीम का स्कोर दीर दिरे आगे बढ़ रहा था और जीत की तरब आगे बढ़ रही थी लेकिन अचानक जस्पिर दुम्रा ने अपने शानदार स्पैल से मैच को भारत के पक्ष में मोर दिया अब मैच के बाद ड्रेसिंग रूम में पाकिस्तान के मीटिंग वी पाकिस्तान के इस ड्रेसिंग रूम में बाबर आजम की स्पीच वी और बाबर आजम ने का कि हम मैच में अच्छी पोजिशन पर थे 84 रन तक हमारी पोजिशन शांदार थी लेकिन फिर हम अचानक आखिर के 5 से 6 ओवरों में 7 ओवर में हमने गेम गवा दिया यांपर बाबर आजम ने सीधे सीधे इमाद वसीम और फखर जमान जो कि इन दिनों मिडल ओडर में बले बाज़ी करने आते हैं इन दोनों पर सवाल उठा दिये अब जैसे इमाद वसीम और फकर जमान पर सवाल उठाया तो तुरंत इमाद वसीम भड़क गए जी हाँ इमाद वसीम वैसे भी पहले उनके बाबर आजम के साथ जगड़े चलते रहे हैं और अब इस भी जब वो टीम में वापस आये हैं तो जैसे उन पर उंगली उठाई गई तो इमाद भड़क गए इमाद ने बाबर पर उल्टा सवाल पूछ लिया कि तुमने कितनी घटिया बल्ले बाजी की तुमने 14 बॉल खेली सिर्फ दसन बनाए यही नहीं इमाद के बाद फखर जमान खड़े वे फखर ने कहा कि टॉप ओडर में जब बाबर और रिजवान ने बहुत धीमी बल्ले बाजी की भारत को आगे आने दिया रन नहीं बनाए उस तरीके से तो उसके बाद में लोडर में प्रेशर आ गया और फिर बुमरा को जहिलना असान नहीं है तब यही बर बाजचीत आगे बढ़ रही थी को रिजवान भी बोलने लगे जी हाँ रिजवान जैसे है बोलने लगे तो इसके बाद तो इमाद وसीम और फखर जमान का पारा साथ वे आस्मान पर मौ가요 बोलेगे तुम चुप रोगे इसके बाद पूरई ड्रेसिंग रूम में खास आहंगामा हुआ और उसके बाद अंत में कोच गेरी केशन को मामले को समझाना पड़ा, सुलजाना पड़ा खुल मिलाकर एक बार फिर पाकिस्तान का ड्रेसिंग रूम में भयंकर जगड़ा और इस जगड़े की वज़े बनी भारत के खिलाभार जो कि पहले भी होती रही है तो आपका पाकिस्तान के ड्रेसिंग रूम में इस जगड़े पर क्या कहना है कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताएं वीडियो को शेयर भी करें तो गौतम गंभीर के नाम पर लगभग लगभग मोहर लग चुकी थी माना ये जा रहा था कि गौतम गंभीर वर्ल्ड कप के बाद टिम इंडिया के हेट कोच होंगे टिम इंडिया के हेट कोच की कैप उनके सर पर होगी लेकिन अब उनके नाम पर ट्विस्ट आ गया जिया कई खिलाड़ी ऐसे हैं जो गौतम गंभीर को भारती टीम का कोच नहीं बनने देना चाहते हैं यह बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं और इसलिए गौतम गंभीर के लावा कौन वो नाम है वो आपको बताते हैं पहला नाम है संजे मांजरेकर जी यहां दिगज कोमेंटर और क्रिकेट एनालिस्ट संजे मांजरेकर भी टीम इंडिया की कोचिंग की रेस में आ गये हैं और cricket analyst बनना थोड़ा सा आसान लेकिना संजय मांजरे का race में आ गए हैं। इस list में तीसरे नाम है सौरव गांगुली जी हां। सौरव गांगुली ने खुद कहा है कि वो टीम इंडिया का coach बनकर खुश होंगे जी हां। वो चाहेंगे उन्हें खुशी होगी वो इस बात को बहुत जादा पसंद करेंगे अगर उन्हें टीम इंडिया का अगला head coach बना जाता है जी हां। भी हो सकता है क्योंकि गांगुली डिल्ली केपिटल्स की टीम को भी mentorship करते हैं और इसलिए उनके पास coaching का भी अनबव है और वो एक अच्छे coach साबित हो सकते हैं। इसके लिए गांगुली को पहले apply करना होगा अब उन्हें apply किया या नहीं किया ये अलग बात है लेकिन गांगुली race में शामिल होगें। चौथा नाम भी इस list में आगे आई जीएं आप तक सिर्फ यही नाम बताय जा रहे थे या कहे जा रहे थे कि लेकिन आव इस बीच वीविएस लक्षमन का नाम एक बार फिर से इस list में सामने आने लगा वीविएस लक्षमन भी इस race में आगे निकलते वे दिख रहे हैं ज पुछ दिन के लिए ही सही लेकिन लक्षमन को यहाँ पर कोच बनाया जा सकता है क्योंकि अगर गौतम गंभीर के नाम पर मोहर नहीं लग पाती है फाइनली सौरव गाउंगली भी नहीं बनते हैं तो फाइनली लक्षमन के नाम पर मोहर लग सकती है और इसके अलावा दीबदास गुपता के नाम की भी चरचाय चल रहे हैं कि दीबदास गुपता भी टीम इंडिया की अगले हैट कोच के लिए आवे दन कर चुके हैं और उ जो मैंसे किसे होना चाहिए टीम इंडिया का अगला हैट कोच आपकी नजर में कमेंट बॉक्स में आप जरूर से जरूर बताएं वीडियो कोच शेयर भी करें तो हार्दिक पांडिय के लिए हलाद बच से बत्तर होते जारे हैं कंडिशन यह है कि उनका खेल खराब होी रहा है घर परिवार भी लगभग बरबाद होचुका है जोगि उनकी पतनी नताशा उन्हें तलाक देने जारी है सबी जानते हैं लेकिन अब नया मवाल शुरू ह पहले IPL के दोराने बवाल चल रहा था लोगों ने कहा कि रोईष शर्मा के साथ हुई टसल और फैन्स की हूटिंग की वज़े से हारदिक पांडिया खिल नहीं कर पार रहा है और इसकी वज़े बताया गया कि हूटिंग और रोई शर्म है लेकिन ऐसा बिलकुल नहीं था क्योंकि हार्दिक पांडिया के अंदर बहुत कुछ और भी चल रहा था और वो वज़े थी उनकी पत्नी नताशा जिया उनकी पत्नी नताशा के साथ उनके सब हार्दिक पांडिया ने कुछ महलत मागी थी वर्ल कप खेल लेने देने की बात कही थी और कहा था कि वर्ल कप के बाद वो सब कुछ ठीक कर देंगे वर्ल कप के बाद जो नताशा चाहेंगे उस तरह से उनको अलग कर दिया जाएगा लेकिन नताशा ने बीच में ही यहाँ पर नया बावाल बखेडा शुरू कर दिया है अब नताशा चाहती हैं कि बच्चों की कस्टडी उन्हें मिले और इसलिए वो अब हारदिक पांडिया पर प्रेशर बना रही हैं क्रिकट के हर नई अपडेट के लिए गेम आफ क्रिकट को सब्सक्राइब करें और उसके बाद बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि सिर्फ आपको मिले गेम आफ क्रिकट की हर खबर सबसे पहले